नमस्कार, मैं हिमांशु और आप देख रहे हैं इस वक्त N27 News का खास कार्यक्रम न्यूज़ मेकर। न्यूज़ मेकर में आज हम उन पाँच खबरों की ओर नजर डालेंगे जो पाँच खबरें इस वक्त के सबसे गरमाए हुए मुद्दे अतीक अहमद के मौत और उनके बेटे के एनकाउंटर से जुड़ी हुई है। जी हाँ, ये खबरें शाइस्ता परवीन से जुड़ी हुई हैं। जी हाँ, ये खबरें प्रयागराज में हुए हत्याकांड से जुड़ी हुई हैं। आइए हम पूरी पाँच खबरों की ओर इस वक्त रुख कर लेते हैं। न्यूज मेकर में सबसे पहली खबर, मौलाना तौकीर रजा ने अतीक की पत्नी शाइस्ता का बचाव करते हुए कहा कि कोई भी अगर आतंकवादी होता है तो उसकी पत्नी को मुजरिम नहीं ठहराया जाता, यानी आप पूरे खानदान को तबाह करना चाहते हैं, जो करना गलत है। दूसरी खबर में हम आपको बता दें कि शाइस्ता के बाद मुख्तार अंसारी की पत्नी अफशा अंसारी भी आई पुलिस के रडार पर, हो सकती है बड़ी कार्यवाही, और क्या कुछ कार्यवाही होगी वो देखने का विषय होगा। तीसरी बड़ी खबर पर अगर रुख डाला जाए तो अतीक राजस्थान, महाराष्ट्र और गुजरात में बना रहा था सेकेंड होम। जी हां, बदलना चाहता था धंधा भी, ऐसी जानकारी लगातार एक एजेंसियों के सूत्रों से पता चल रही है। 2017 में जैसे ही सरकार बदली वैसे ही अतीक अहमद की मुश्किलें बढ़ गई थी, जो उसकी मौत के साथ ही खत्म हुई। अतीक अहमद को जब गुजरात की साबरमती जेल में ले जाया गया तो उसके गुर्गों ने साबरमती और आसपास के इलाकों में अपना ठिकाना बनाना शुरू कर दिया था। जी हां, हम चौथी बड़ी खबर की ओर इस वक्त रुख कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अतीक हत्याकांड के बाद अपना पहला बयान दिया है। जी हां, उन्होंने कहा है कि यूपी में अब कानून का राज होगा। सीएम योगी ने कहा, पहले कहा जाता था कि यूपी में कानून व्यवस्था ठीक नहीं है, लेकिन अब राज्य में कोई माफिया किसी को धमका नहीं सकता। राज्य में कहीं भी अब दंगा नहीं होता। राज्य में अब कानून का राज है। यह बयान योगी आदित्यनाथ ने उस वक्त दिया जब हाल ही में हुए उमेश पाल मर्डर केस में यूपी पुलिस ने एक्शन तेज किया है। तो चलिए अब हम फाइनली पांचवी खबर की ओर चलते हैं। बेटे असद और पति अतीक अहमद की मौत के बावजूद शाइस्ता परवीन फरार हैं, लेकिन उमेश पाल की हत्याकांड के बाद उसने अपना एक पत्र सरकार को लिखा था जिसमें उन्होंने कहा था कि उनके परिवार को खत्म करने की कोशिश की जा रही है। ये पत्र लगातार सुर्खियां बटोरता हुआ नजर आ रहा है, खबरों में लगातार ये बना हुआ है। यह पत्र उसने 27 फरवरी को ही लिख दिया था योगी आदित्यनाथ को, ये चिट्ठी भी मिली थी। अतीक अहमद से जुड़ी हुई ये तमाम खबरें जानने के बाद आपकी क्या राय है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और देखते रहें हमारा खास कार्यक्रम न्यूज मेकर। मैं हिमांशु मुदगल फिलहाल के लिए इजाजत चाहूंगा, बहुत बहुत धन्यवाद।
आप देख रहे हैं N27News, पकड़ हर खबर पर।